हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Windows 11 में प्रोजेक्ट सेटिंग कैसे करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, स्टार्ट पे राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब यदि आपके केस में यहाँ पे सिस्टम टैब नहीं सेलेक्ट होगा तो आपको क्या करना है, सिस्टम के ऊपर आपको क्लिक करके सिस्टम टैब सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपके केस में भी इस तरह से ये सारा ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा प्रोजेक्ट टू the PC, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पे मिसिंग दिखाता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ऑप्शन फीचर दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन ऐड ऑप्शन दिख जाएगा। इसके आगे आप देखेंगे तो यहाँ पे व्यू फीचर लिखा होगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है वायरलेस, वायरलेस टाइप करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा वायरलेस डिस्प्ले। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको टिक मार्क कर देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं इस तरह से ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे इंस्टॉलर लिखा हुआ आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, फिर से यहाँ पे आपको सिस्टम पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट दो pc इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा, यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन दिख जाएगा, पहले नहीं आ रहा था अभी यहाँ पे आ गया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। आप अपने हिसाब से यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं आपको क्या चीज चाहिए। यहाँ पे अवेलेबल एवरी वन या available every one to network, यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। उसी तरह यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं प्रोजेक्ट टू pc, यहाँ पे आपको क्या चाहिए, फर्स्ट टाइम ओनली या एवरी टाइम यहाँ पे कनेक्शन रिक्वेस्ट आना चाहिए, तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद पेयरिंग के टाइम पे पिन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, इसके लिए आप यहाँ पे भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा ऑन ऑफ करने के लिए, यदि ऑन ऑफ करना चाहते हैं तो यहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। उसी तरह यहाँ पे pc नेम दिख जाएगा, यहाँ पे आपको रीनेम your pc यहाँ पे इस तरह से दिख जाएगा। तो इस तरह से आप यहाँ पे ये सारा सेटिंग कर सकते हैं। उसके बाद इसको आप यूज कर सकते हैं। यूज करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे रेडी टू लिखा हुआ आ गया। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जो भी वायरलेस डिस्प्ले होगा उसको आपको यहाँ पे कनेक्ट कर लेना है। आप अपने हिसाब से इसको पेयर कर लीजिएगा। तो इस तरह से आप इसको कनेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आप इसको यूज कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.